जैश्री कृष्णा राधिरादे दोस्तों आज मैं आप सभी को कार्थि कृष्णान की कहानी सुनाने जा रही हूँ अगर आप सभी को कहानी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक अवश्य करें किसी गाउं में एक बुडिया रहती थी और वहे कार्थि का ब्रत रखा करती थी उसके ब्रत खोलने के समय क्रिश्न भगवान आते और एक कटोरा खिचडी का रख कर चले जाते बुडिया के पड़ोस में एक औरत रहती थी वहे हर रोज यह देख कर इश्या करती कि इसका कोई नहीं है फिर भी इसे खाने के लिए खिचडी मिल जाती है एक दिन कार्थिक महिने का इश्नान करके बुडिया गंगा गई पीछे शेकिष्ण भगवान उसका खिचडी का कटोरा रख गए पड़ोसन ने जब खिचडी का कटोरा रखा देखा और देखा कि बुडिया नहीं है तब वह कटोरा उठा कर घर के पिचवाडे फैक आई कार्थिक श्नान के बाद बुडिया घर आई तो उसे खिचडी का कटोरा नहीं मिला और वह भूकी ही रहे गई बार बार एक ही बात कहती कि कहां गई मेरी खिचडी और कहां गया मेरा खिचडी का कटोरा दूसरी और पड़ोशन ने जहां खिचडी गिराई थी वहां एक पौधा होगा जिसमें दो फूल खिले एक बार राजा उस और से निकला तो उसकी नजर उन दोनों फूलों पर पड़ी और वह उन्हें तोड़कर घर ले आया घर आने पर उसने वह फूल राणी को दिये जिन्हें सूंगने पर राणी गरवती हुई गी कुछ समय बाद राणी ने दो पुत्रों को जनम दिया वह दोनों जब बड़े हो गए तब वह किसी से भी बोलते नहीं थे लेकिन जब वह दोनों सिकार पर जाते तब रास्ते में उन्हें वही बुड़िया मिलती जो अभी भी यही कहती कि कहां गई मेरी खिचड़ी और कहां गया मेरा कटोरा बुड़िया की बात सुनकर वह दोनों कहते कि हम है तेरी खिचड़ी और हम है तेरा बेला हर बार जब भी वह सिकार पर जाते तो बुड़िया यही बात कहते और वह दोनों वही उत्तर देते एक बार राजा गर के कानों में यह बात पड़ गई उसे अश्चारे हुआ कि दोनों ड़के किसी से नहीं बोलते तब यह बुड़िया किसे कैसे बात करते है राजा ने बुडिया को राज महल बुलवाया और कहा कि हमसे तो किसी से ये दोनों बोलते नहीं तुमसे ये कैसे बोलते हैं बुडिया ने कहा कि महाराज मुझे नहीं पता कि ये कैसे मुझे बोल लेते हैं मैं तो कार्ति किष्णान का ब्रत करती थी और कृष्ण भगवान मुझे खिचडी का बेला भरकत दे जाते थे एक दिन मैं इश्णान करके बापिस आई तो मुझे वह खिचडी नहीं मिली जब मैं कहने लगी कि कहा गई मेरी खिचडी और कहा गया मेरा बेला तब इन दोनों लड़कों ने कहा कि तुम्हारी पड़ोसन ने तुम्हारी खिचडी फैंक दी थी तो उसमें दो फूल बन गए थे वह फूल राजा तोड़कर ले गया और रानी ने सुंगा तो हम दो लड़कों का जनम हुआ हमें भगवान ने ही तुम्हारे लिए भेजा है सारी बात सुनकर राजा ने बुड़िया को महल में ही रखने का कहा हे कार्तिक महाराज जैसे आपने बुड़िया की बात सुनी वैसे ही आपका अबरत करने वालों की भी सुनना इस कहानी को सुनने वाले, कहने वाले, हुंकारे भनने वाले सभी की सुनना